नमस्कार बच्चों, कैसे हो? हिंदी की क्लास में Orbis School की तरफ से आपका फिर से स्वागत है। हमने क वर्ग सीखा, क वर्ग के पांचों व्यंजन सीखे। हम एक बार उसको रिवाइज करेंगे। क, ख, ग, घ, अंग। उसके बाद में क्या सीखा हमने? च वर्ग। च वर्ग के पांचों व्यंजन सीखे। च, छ, ज, झ, य। उसके बाद में आता है क वर्ग, च वर्ग और उसके बाद में आता है ट वर्ग। हमने ट वर्ग के भी पांचों व्यंजन सीखे। ट, ठ, ड, ढ, ण। याद आया? और अण के बाद में क्या आता है? त। वो त की लाइन होती है, उसे बोलते हैं त वर्ग। त वर्ग का पहला व्यंजन था व्यंजन त, वो हमने ऑलरेडी सीखा है। अभी हम सीखेंगे त के बाद में आने वाला त वर्ग का दूसरा व्यंजन थ। कौन सा व्यंजन? व्यंजन थ। थ से क्या होता है? थर्मोमीटर। जब भी हमको बुखार आता है तो मम्मा टेम्परेचर चेक करती है ना, वो जो है उसे बोलते हैं थर्मोमीटर और वो व्यंजन थ से शुरू होता है। उसके बाद में होता है थ से थाली। खाना खाने के लिए हम प्लेट लेते हैं जिसके अंदर खाना लेके खाते हैं ना, सो वो क्या है? थ। थ से थाली। थ से थानेदार। जब भी कोई चोर चोरी करके भाग जाता है उसको थानेदार जो होता है वो पकड़ के थाने में लेके जाता है। थाना मतलब पुलिस स्टेशन और थानेदार मतलब पुलिसमैन। यस। उसके बाद में होता है थन। थ से थन। थ से थन। और जब भी हम बहुत पढ़ाई करते हैं, बहुत भागते हैं, बहुत मस्ती करते हैं तो हम लोग थक जाते हैं, तो ऐसे लेट जाते हैं, सो जाते हैं, उसे क्या बोलते हैं? थ से थकान। थ से थकान। बच्चों, अब व्यंजन थ की कहानी सुनना चाहोगे? चलो व्यंजन थ की कहानी सुनते हैं। एक दिन एक थानेदार थाने में आराम कर रहा था। उसे थकान महसूस हो रही थी, उसको बुखार आया था। दूसरे थानेदार ने उसका टेम्परेचर मापा। उसने देखा थर्मोमीटर में, थ से थर्मोमीटर में कि उसका टेम्परेचर ज्यादा है, इसके लिए वो आराम कर रहा है। फिर उसको थाली में थोड़ा सा खाना दिया जिससे उसको ताकत आए और उसको थर्मस में चाय भी ला के दी जिससे उसको अच्छा लगे। कैसी लगी व्यंजन थ की कहानी? ये थ की कहानी में हमने
व्यंजन थ से शुरू होने वाले शब्दों का अभ्यास किया है, जैसे कि थ से थर्मस, थ से थाली, थ से थर्मोमीटर, थ से थानेदार, थ से थन।
अब हम देखेंगे बच्चों व्यंजन थ लिखते कैसे हैं।
जैसे कि आपको मालूम है, हम हिंदी की writing practice my skill book में करते हैं, जिसे हम एम एस बी बुक बोलते हैं। बच्चों, पेज नंबर 5353 पे हमको Vyanjan थ लिखने की प्रैक्टिस करनी है। जैसे कि आपको मालूम है, हमको पहले लेफ्ट साइड कॉर्नर में आज का डेट लिखना है, that is 6, 8 and 20। एक बार डेट लिख के हो जाए, फिर हमको इसके स्टेप्स देखने हैं। Can you see the steps here? So first will practice by tracing the letter. आपको ये पहली, दूसरी और तीसरी लाइन को गौर से देखना है। Vyanjan थ लिखने के लिए आपको पहली और दूसरी लाइन के बीच में से ऐसे सर्कल बनाना शुरू करना है। उसको ऊपर लेके जाके सर्कल बना के इधर से आपको आधा गोला बनाना है जो दूसरी लाइन को टच करेगा। और एक बार देखेंगे, हमको यहाँ से दो लाइन के बीच में से सर्कल बनाना शुरू करना है। उसको छोटा सा सर्कल ऐसे बनाते हुए पीछे से आगे आके आधा गोला बनाना है और नीचे ऐसे छोटा सा कर्व बनाना है जो दूसरी लाइन को टच नहीं कर रहा है। और एक बार पूरे व्यंजन की प्रैक्टिस करेंगे। दो लाइन के बीच में से will make small circle, आधा गोला, और उसको पीछे से लेते हुए दूसरी लाइन को टच करना है। फिर उसको दूसरी लाइन और तीसरी लाइन के बीच में देखो, ये वाला जो कर्व है वो तीसरी लाइन को टच नहीं करता है, वो नहीं छूता है उसको। और ये वाली जो कर्व है वो दूसरी लाइन को भी टच नहीं करती है। फिर यहाँ से आपको स्टॉप होके ऊपर से पहली लाइन से तीसरी लाइन के बीच में सीधा लाइन बनाना है और उसके ऊपर स्लीपिंग लाइन बनाना ना भूले। जब भी बच्चों आप ये जो सर्कल वाले शब्द लिखते हो उसमें ध्यान रखना है कि जो आप ये स्लीपिंग लाइन बनाते हो वो सर्कल को टच नहीं करती है। कभी भी आप सर्कल वाले शब्द लिखो तो आपको बहुत ध्यान रखना है कि ये वाली स्लीपिंग लाइन ऊपर की पूरी लाइन नहीं बनेगी। अगर आप पूरी लाइन बनाओगे तो वो गलत हो जाएगा। और एक बार हम प्रैक्टिस करेंगे। ये पहली लाइन और दूसरी लाइन के बीच में पेंसिल रखते हुए मैं पेन यूज़ कर रही हूँ कि आप ध्यान से देख सको, आपको पेंसिल यूज़ करनी है। पहली लाइन को टच करते हुए छोटा सा गोला कंप्लीट करके पीछे से आधा गोला बनाओगे जो दूसरी लाइन को टच करेगा। फिर दूसरी लाइन और तीसरी लाइन के बीच में एक कर्व बनाना है जो तीसरी लाइन को टच नहीं करता है।
और वो कर्व कंप्लीट नहीं करना है, वो दूसरी लाइन के थोड़ा सा नीचे छोड़ देना है। फिर पहली लाइन और तीसरी लाइन के बीच में एक सीधा लाइन बनाओगे जो ये कर्व बनाया है उसको टच करें। और जब ये स्लीपिंग लाइन बनाओ कोई भी ऐसे सर्कल वाले वो लेटर्स को, तो उसको टच नहीं होना है। ये हो गया आपका थ से थर्मस, थ से थर्मस। जैसे हमेशा आपको बताती हूँ वैसे ही आपको हर एक व्यंजन बोल के लिखना है। और जब भी आप बोल के लिखो उसके साथ में उसका जो शब्द है उसके साथ में उसको बोलना है। जैसे कि थ से थर्मस, थ से थानेदार, थ से थकन, थ से थाली, थ से थन। मुझे आशा है बच्चों आपको व्यंजन थ और व्यंजन थ को लिखते कैसे हैं वो अच्छे से समझ में आया होगा। धन्यवाद।